दोस्तों, Indian Energy Exchange लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग आज मतलब 24 जनवरी 2022 को हुई है और इस मीटिंग में इस कंपनी के क्वार्टर थ्री के फाइनेंशियल रिजल्ट को अप्रूव कर दिया गया है और इसके साथ साथ इस कंपनी ने अपने इंटरिम डिविडेंड को भी डिक्लेयर कर दिया है। तो चलिए पहले मैं इसके इंटरिम डिविडेंड के बारे में आपको बताता हूं और उसके बाद मैं इस कंपनी के क्वार्टर थ्री के फाइनेंशियल रिजल्ट के बारे में भी आपको बताऊंगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें। इस कंपनी ने एक रुपया प्रति इक्विटी शेयर का डिविडेंड डिक्लेयर किया है। इसका मतलब आपको अपने हर इक्विटी शेयर पर एक रुपये का डिविडेंड मिलने वाला है और इस डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट 4 फरवरी 2022 है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके डीमेट अकाउंट में 4 फरवरी को ये शेयर होने ही चाहिए, तभी आपको ये डिविडेंड मिलेगा। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है। इस कंपनी का revenue from operation quarter three में 117 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 110 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 85 करोड़ था। तो आप देखिए इस कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर 38% का ग्रोथ हुआ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये ऑलमोस्ट 6% बढ़ा है। क्वार्टर थ्री का प्रॉफिट बिफोर टैक्स 107 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 102 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 75 करोड़ था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर 41% का ग्रोथ हुआ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो इसमें ऑलमोस्ट 5% का इंक्रीज है। क्वार्टर थ्री का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 81 करोड़ के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 77 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 58 करोड़ था। तो ईयर ऑन ईयर पैट में 39% का ग्रोथ हुआ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये ऑलमोस्ट 4% बढ़ा है। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी का ईपीएस 90 पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 87 पैसे था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 65 पैसे था। जब मैंने इस कंपनी के मार्जिन को एनालाइज किया तो मैंने ये पाया कि इस कंपनी का ऑपरेशनल मार्जिन क्वार्टर थ्री में 84% है, जो क्वार्टर टू में 86% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 82% के आसपास था। उसी तरह जब मैंने पैट के मार्जिन को देखा तो ये पाया कि क्वार्टर थ्री में पैट का मार्जिन 62% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 63% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 61% था। तो मार्जिन के फ्रंट पर ये कंपनी स्टेबल नज़र आ रही है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट रेवेन्यू और मार्जिन दोनों ही फ्रंट पर अच्छा लग रहा है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। धन्यवाद।